अगर मैं आपको बताऊं कि एक इंसान की दया हजारों जिन्दगियों को बदल सकती है, तो सुनिए, ये कहानी है भगत पूरन सिंग जी की. भगत पूरन सिंग जी का जन्म 4 जून 1904 को पंजाब के एक छोटे से विलिज में हुआ था. बच्पन से ही उनकी मा ने उन्हें दूसरों की सेवा करना सिखाया, चाहे वो किसी भी धर्म या जातिके हों. करुणा का यह सबक उनकी पूरी जिन्दगी को बदलने वाला था. 1902 साह इस 34 में गुरुद्वारा डेरा साहिब के दर्वाजे पर एक लावारिस विकलांग बच्चे को छोड़ दिया गया. जहां दूसरे लोग हिचकिचाए, वहीं भगत जी ने उस बच्चे को गले लगा लिया और उसका नाम प्यारा रखा. इसी पल से पिंगलवाडा की शुरुवात हुई. एक ऐसी संस्था जो बे सहारा और लावारिस लोगों की देख भाल करती है. पिंगलवाडा के जरिये भगत जी की विरासत आज भी जिन्दा है, जो हजारों लोगों को शिक्षा, पुनर्वास और उम्मीद देती है. उनकी कहानी हमें याद दिलाती है कि एक इनसान की दया दुनिया बदल सकती है. भगत पूरन सिंग जी की जिन्दगी निस्वार्थ सेवा की ताकत का सबूत है. आएए उनके प्यार और करुणा के संदेश को फैलाएं. दुनिया हमेशा उनकी आभारी रहेगी.